Hello dear students, welcome to Magnet Brains. मैं संचिता जैन आपकी एसएसटी एजुकेटर आज के सेशन में लेके आई हूं आप सभी के लिए Class 9th स्टूडेंट्स के लिए सामाजिक विज्ञान में इतिहास का चैप्टर नंबर 4 जिसका नाम है वन्य समाज और उपनिवेशवाद। और आज हम पढ़ने वाले इसका नेक्स्ट टॉपिक, टॉपिक का नाम है वन विद्रोह। ठीक है, Previous Videos में, प्रीवियस टॉपिक्स में हमने ये जाना कि किस तरीके से लोगों को वनों, वनों के प्रति पाबंदी लगाई गई थी, वन कानून बनाए गए थे और लोगों पर अत्याचार हो रहे थे। अब इसके परिणाम स्वरूप भाई विद्रोह तो होगा ही, लोग कब तक सहन करेंगे। जी हाँ, तो भारत में विभिन्न जगह पर वन विद्रोह चालू हो गए थे, यानी कि अंग्रेजों ने जो कानून बनाए थे उनका विरोध होने लगा था। ऑलराइट, चलिए तो सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जल्दी से जल्दी और ज्यादा से ज्यादा आज के इस वीडियो को आप सभी लाइक कर दें, शेयर कर दें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है आपको क्लास 6 से लेके क्लास 12 तक के सारे courses free of cost high quality education के साथ, फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ। जी हाँ, हम आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में प्रोवाइड कराते हैं। सीबीएसई बोर्ड के साथ साथ MP board, UP board, bihar board, Delhi board, Rajasthan board के सिलेबस को कवर कराया जाता है। काफी सारे स्पेशल कोर्सेस है हमारे पास, जैसे कि वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश, और इतने सारे कोर्सेस आपको एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ, फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराए जाते हैं। ऑलराइट, चलिए तो शुरू करते हैं आज का ये सेशन आपके लाइक और शेयर के साथ। आ जाइए, वन विद्रोह। ठीक है, तो हिंदुस्तान और दुनिया भर में वन्य समुदायों ने अपने ऊपर थोपे गए बदलावों के खिलाफ जो है बगावत चालू कर दी। बगावत यानी कि विद्रोह चालू कर दिया। जहां जहां ब्रिटिश सरकार का औपनिवेशिक शासन था, जहां जहां यूरोपियन कंट्रीज का औपनिवेशिक शासन था, वहां वहां यूरोपियन कंट्रीज ने अपने वन कानून वहां के वन समुदाय पर, वहां के जंगली समुदाय पर थोपे थे। अब लोग परेशान हो चुके थे इनके कानूनों के द्वारा, क्योंकि उनके रोजगार के साधन छिन गए थे और उन्हें इन यूरोपियन कंट्रीज के अंडर में गुलामी करनी पड़ रही थी। ठीक है, तो हिंदुस्तान और दुनिया भर में वन्य समुदाय ने अपने ऊपर थोपे गए बदलावों के खिलाफ क्या करी, बगावत करी, उनका विद्रोह किया। जैसे कि हम बात करें संथाल परगना की, संथाल एक जनजाति का नाम है, ट्राइब्स का नाम है। तो संथाल परगना में सीधू और कानू दो ये व्यक्ति थे, सीधू और कानू नाम के दो व्यक्ति थे। छोटा नागपुर में बिरसा मुंडा, इनका नाम तो आपने सुना होगा, और आंध्र प्रदेश में अल्लूरी सीताराम राजू को लोक गीतों और कथाओं में अंग्रेजों के खिलाफ उभरे आंदोलनों के नायक के रूप में आज भी याद किया जाता है। क्या बात बताई गई है? संथाल परगना में सिद्धू और कानू, छोटा नागपुर में बिरसा मुंडा और कहा आंध्र प्रदेश में अल्लूरी सीताराम राजू को लोक गीतों और लोक कथाओं में अंग्रेजों के खिलाफ उभरे आंदोलनों के नायक के रूप में आज भी याद किया जाता है, क्योंकि इन जगह पर इन विशेष लोगों ने वन विद्रोह का नेतृत्व किया था अंग्रेजों के खिलाफ, जिनको आज भी हम याद करते हैं। इनके नाम के लोकगीत गाए जाते हैं, इनके नाम की लोक कथाएं आज भी लोगों को सुनाई जाती हैं। ठीक है, तो ये तो हो गई बेसिक सी इंफॉर्मेशन कि कब और कहां और किन ने ये वन विद्रोह चालू किया था। अब हम बात करते हैं बस्तर के लोगों की। बस्तर कहाँ है? बस्तर जो है भारत के छत्तीसगढ़ राज्य में है। ठीक है, तो बस्तर छत्तीसगढ़ के सबसे दक्षिणी छोर पर आंध्र प्रदेश, उड़ीसा व महाराष्ट्र की सीमाओं से लगा हुआ एक क्षेत्र है। और बस्तर का जो केंद्रीय भाग है वो कैसा है? पठारी भाग, एक प्लेट्यू है। ठीक है, ना तो वो बहुत ज्यादा उठा होता है ना वो बहुत ज्यादा समतल होता है, हल्का सा उठा हुआ भाग क्या कहलाता है? प्लेट्यू कहलाता है, पठार कहलाता है। ठीक है, तो बस्तर में मरिया और मुरिया गौड़, ये भी जनजातियों के नाम हैं, ट्राइब्स के नाम हैं। तो बस्तर में मरिया और मुरिया गौड़, धुरवा, भतरा, हलबा आदि अनेक आदिवासी समुदाय जो हैं रहते हैं। और बस्तर के लोग मानते हैं कि हर एक गांव को उसकी जमीन धरती मां से मिली है। बस्तर के लोग क्या मानते हैं कि हर एक गांव को उसकी जमीन कहां से मिली है? धरती मां से मिली है। और बदले में वे प्रत्येक खेतीहर त्योहार पर धरती को क्या करते हैं? चढ़ावा भी चढ़ाते हैं। ऐसा मानना है बस्तर के लोगों का। ठीक है, क्लियर हो रही है बात? यानी कि हमारा जो आदिवासी समुदाय है, जंगलों में रहने वाले जो लोग हैं, खास तौर से वो क्या होते हैं? प्रकृति पूजक होते हैं या प्रकृति की पूजा करते हैं, क्योंकि हर चीज हमें कहाँ से मिल रही है? प्रकृति से मिल रही है। और आदिवासियों का, जनजातीय समुदायों का, जंगलों में रहने वाले लोगों का मुख्य साधन क्या होता है? उनका निवास स्थान, उनके भोजन का साधन, उनकी आजीविका का साधन, रोजगार का साधन क्या होते हैं? जंगल ही होते हैं, धरती ही होती है और हम सबकी भी होती है। ठीक है, तो बस्तर के लोग मानते हैं कि हर एक गांव को, जितने भी गांव हैं, हर एक गांव को उसकी जमीन कहां से मिली है? धरती मां से मिली है। और बदले में वे प्रत्येक खेती हर त्योहार पर धरती को चढ़ावा चढ़ाते हैं। खेती हर त्योहार जैसे ही, इसका क्या मतलब है खेती हर त्योहार का, कि जैसे ही फसल कट के तैयार हो जाती है तो उसको खेती हर त्योहार के रूप में मनाया जाता है। यानी कि धरती माँ जब हमें अनाज देती है, फसल देती है, तो उसको हम त्योहार के रूप में मनाते हैं और धरती माँ को चढ़ावा चढ़ाते हैं।
ठीक है, अब आप सोचो कि जो लोग धरती को ही सब कुछ मानते हैं, उसकी पूजा करते हैं और वही जमीन उनसे छीन ली जाए, उसी जमीन पर उन्हें काम करने के लिए मना किया जाए, वहां रहने वाले जानवरों को मार दिया जाए, ठीक है, उनकी आजीविका का साधन छीन लिया जाए, तो क्या वो लोग विद्रोह नहीं करेंगे? बिल्कुल करेंगे। ठीक है, फिर धरती के अलावा वे नदी, जंगल, पहाड़ों की आत्मा को भी उतना ही मानते हैं। सिर्फ धरती को ही नहीं, नदी को, जंगल को, पहाड़ों की आत्मा को भी उतना ही मानते हैं। आगे बात कही गई है कि हर एक गांव को अपनी सीमा पता होती है, इसीलिए ये लोग इन सीमाओं के भीतर समस्त प्राकृतिक संपदाओं की देखभाल करते हैं। क्या कहा गया है? हर गांव को अपनी सीमा पता होती है, इसलिए ये लोग इन सीमाओं के भीतर समस्त प्राकृतिक संपदाओं की देखभाल करते हैं। और यदि एक गांव के लोग दूसरे गांव के जंगल से थोड़ी लकड़ी लेना चाहते हैं तो इसके बदले में वे एक छोटा शुल्क अदा करते हैं। पहली बात क्या कही गई है कि हर एक गांव को अपनी बॉर्डर पता है, सीमा पता है कि हमारा हिस्सा कितना है, ठीक है। तो इसीलिए ये लोग क्या करते हैं, सीमाओं के भीतर, इस उस गांव की बॉर्डर के भीतर ही प्राकृतिक संपदाओं की देखभाल करते हैं। यानी कि हर एक गांव अपने अपनी प्राकृतिक संपदा की यानी कि प्राकृतिक प्रॉपर्टी की देखभाल करता है। और अगर एक गांव के लोग दूसरे गांव से थोड़ी लकड़ी लेना चाहें तो ले सकते हैं, लेकिन इसके बदले में क्या करना होगा, इसके बदले में उनको फीस देनी होगी, कुछ शुल्क अदा करनी होगी, ठीक है, जिसे देवसारी, दाड़ या मान कहते हैं। उस शुल्क को उनकी भाषा में क्या कहा जाता है? जब एक गांव के लोग दूसरे गांव के लोगों से कुछ लकड़ी लेते हैं तो उनको शुल्क देना पड़ता है, यानी पैसा देना पड़ता है। तो उस पैसे को, शुल्क को क्या कहा जाता है? उनकी भाषा में देवसारी, दाड़ या मान कहा जाता है, ठीक है। अब कुछ गांव अपने जंगलों की हिफाजत के लिए चौकीदार रखते हैं। कुछ गांव क्या करते हैं, अपने जंगलों की हिफाजत के लिए, अपने जंगलों की सुरक्षा करने के लिए एक चौकीदार भी रखते हैं, जिन्हें वेतन के रूप में क्या देते हैं? जो चौकीदार जंगलों की हिफाजत के लिए रखा है गांव वालों ने, अब उसको कुछ देना तो पड़ेगा, फ्री में तो कोई आपका काम करेगा नहीं, तो वेतन के रूप में क्या देते हैं? वेतन के रूप में हर घर से, यानी कि गांव के हर एक घर से थोड़ा थोड़ा क्या दिया जाता है, अनाज दिया जाता है। ऑलराइट, क्लियर हो रही है कहानी कि किस तरीके से लोग जंगलों को इंपॉर्टेंस देते थे। अब जब उनके जंगलों को नष्ट किया जा रहा है, उनसे उनका रोजगार का साधन छीना जा रहा है, उनके जंगली जानवरों को मारा जा रहा है, तो वो विद्रोह तो करेंगे ही ना, ठीक है।
चलिए, तो आज का सेशन भी यहीं पर खत्म होता है। आज के सेशन में हमने बस्तर में आ, बने बस्तर में बसे हुए जंगल और वहां की आबादी कैसे जंगलों को मानती है, कैसे उनकी रिस्पेक्ट करती है, कैसे उनकी पूजा करती है, इन सब चीजों के बारे में जाना। ऑलराइट, चलिए तो आज का सेशन यहीं पर खत्म होता है। मिलते हैं जल्दी ही अगले सेशन में। अगर आप हमारे डेली के लाइव सेशन और रिकॉर्डेड सेशन से जुड़ना चाहते हैं, सारी चीजें उपलब्ध हैं मैग्नेट ब्रेन्स के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन पर। मैग्नेट ब्रेन्स इंडिया का number one hundred percent free online education platform है। इसके अलावा अगर आप ई बुक्स और ई नोट्स भी चाहते हैं, उसकी लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहां से आप सारी चीजें सारी जानकारी के साथ प्राप्त कर सकते हैं। हमारे पास आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में उपलब्ध हैं। सीबीएसई बोर्ड के साथ साथ Delhi, Bihar, UP, MP, Rajasthan board के सिलेबस को कवर कराया जाता है। काफी सारे स्पेशल कोर्सेस हैं हमारे पास, जैसे कि वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। और इतने सारे कोर्सेस आपको एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट मिलने वाले हैं। मैग्नेट ब्रेन्स यूट्यूब के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पर भी उपलब्ध है। आप हमें यहाँ भी फॉलो कर सकते हैं, यहाँ से भी सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आज के सेशन को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.